तो आज इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 होम साइंस का एग्जाम है। फर्स्ट पार्ट के वीडियो में हम लोग सेट वन सेट टू के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देख लिया था। इस वीडियो में हम लोग पार्ट थ्री और पार्ट फोर के वीडियो को देखेंगे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गर्भावस्था परीक्षण है? तो आपका मूत्र की जांच, रक्त की जांच और वजन की जांच सभी है, तो आपका डी हो जाएगा इनमें सभी। गांव में समुचित स्वच्छता किसकी जिम्मेदारी है? तो गांव में है तो गांव के लोगों की भी है, ग्राम पंचायत की है, स्वास्थ्यकर्मी की भी है, तो इनमें से सभी हो जाएगा। नमक में कौन सा खनिज मिलाया जाता है? तो नमक में आयोडीन मिलाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछता है। नवजात शिशु 24 घंटे में कितना देर सोता है? तो 16 से 18 घंटे। खाद्य पदार्थों के सड़ने का क्या कारण है? तो मौसमी उतार चढ़ाव है, सूक्ष्म जीवाणु अत्यधिक गर्मी भी है, तो इनमें सभी हो जाएगा। कपड़ों का चुनाव करते समय निम्न में से किसका ध्यान रखना चाहिए? तो इनमें से सभी का ध्यान रखना चाहिए। सातवां है, निम्न में कौन पोषक तत्व है? तो आपका सभी आपका पोषक तत्व है। वसा का स्रोत क्या है? तो वसा का स्रोत आपका घी है। बाकी जो दाल है वो प्रोटीन का स्रोत है। हार्मोन असंतुलन के समान लक्षण है, तो इससे क्या होगा? तो पेट की वसा का बढ़ना होगा, घबराहट, चिड़चिड़ापन होगा, अनिद्रा होगा, मतलब नींद नहीं आएगा, इनमें सभी हो जाएगा। बच्चों के अस्थायी दांत होते हैं, तो कितने अस्थायी दांत होते हैं? बीस। ऊन के रेशे में होता है, क्या होता है? नाइट्रोजन। डाकघर में खाता खोले जाते हैं तो एकलता से। स्त्रियों के अंडाशय में किसका निर्माण होता है? तो अंडाणु का। निम्न में किस रेशे से सूती वस्त्र का निर्माण होता है? तो कपास पौधे से। वह कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि है जिससे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो पीयूष ग्रंथि भी इंपॉर्टेंट है बच्चों। बच्चों में असमर्थता हो सकती है तो जन्म के समय से। नौकरी पेशा वाले व्यक्ति की आयु होती है निश्चित। स्वच्छ भारत अभियान का क्या लाभ है? तो सफाई के प्रति लोगों में जागरूकता करना। ध्वनि प्रदूषण से होता है तो सुनने की समस्या। हृदय रोग भी होता है, जैसे मान लीजिए जो हार्ट का पेशेंट होगा वो ध्वनि प्रदूषण से मर भी सकता है। मानवीकरण चिन्ह दर्शाता है तो वस्तु की गुणवत्ता को। चाय का धब्बा किस वर्ग में आता है? तो वानस्पतिक धब्बे के रूप में। निम्न में से कौन कला का तत्व नहीं है? तो सुरक्षा। मानव शरीर का सबसे बड़ी ग्रंथि निम्न में कौन है? तो यकृत। घर मानव जीवन को प्रदान करता है तो सुरक्षा, प्रतिष्ठा, अस्थायित्व तीनों प्रदान करता है, इनमें सभी हो जाएगा। निम्न में कौन सा गैस वायुमंडल को प्रदूषित करता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड। अगला पार्ट है और लास्ट पार्ट है बच्चों, प्रदूषित भोजन में कौन सी बीमारी होती है? तो पीलिया। रिकेट्स किस विटामिन के अभाव में होता है? तो विटामिन डी की कमी से होता है।
आहार आयोजन किससे प्रभावित नहीं होता है? तो आवास से। जल की कमी प्रभावित नहीं करती है तो भूख को। बजट कितने प्रकार का होता है? तो तीन प्रकार का। अस्थायी दांतों की संख्या बीस होती है। कैल्शियम प्राप्ति का स्रोत दूध, दही, पनीर सभी होता है। जन्म के समय कौन सा टीका लगाया जाता है? तो बीसीजी का। असीमित खरीदारी की जा सकती है तो क्रेडिट कार्ड से भी, डेबिट कार्ड से, दोनों कार्ड द्वारा इनमें से कोई नहीं। तो असीमित खरीदारी तो किसी से नहीं कर सकते हैं, सब में लिमिट लगा हुआ रहता है, इसलिए इनमें से कोई नहीं होगा। निम्न में से कौन प्राकृतिक तंतु है? तो इनमें सभी। एक उपभोक्ता प्रभावपूर्ण खरीदारी हेतु सहायता प्राप्त कर सकता है किसका? तो विज्ञापन द्वारा, निजी अनुभव द्वारा, अन्य व्यक्तियों के अनुभव द्वारा, इनमें सभी हो जाएगा। निम्न में कौन कपड़े की धुलाई के अंतर्गत नहीं आता है? तो वस्त्रों की मरम्मत। निम्न में से कौन पौधे का खाने योग्य भाग है? तो बीज, पत्ते, फूल सभी होते हैं। निम्न में कौन निवेश का सबसे अच्छा साधन है? तो राष्ट्रीय बचत पत्र जो पोस्ट ऑफिस में खुलाया जाता है। निम्न में से कौन प्राथमिक रंग नहीं है? तो लाल, पीला, नीला ये प्राथमिक रंग है, हरा आपका प्राथमिक रंग नहीं है। निम्न में कौन पारिवारिक आय है? तो इनमें सभी हो जाएगा। निम्न में से क्या सब्जियां प्रदान नहीं करती है? तो ऊर्जा। निम्न में से किसे कच्चा नहीं खाना चाहिए? तो गेहूं को। निम्न में से ऊर्जा किससे प्राप्त नहीं होती? खनिज लवण से। निम्न में कौन भोजन को पौष्टिक तत्वों में समृद्ध बनाने की विधि है? तो इनमें से सभी। वस्त्रों के चुनाव को प्रभावित करने वाला कारक क्या है? तो इनमें सभी। मोबाइल क्रैच घूमती है तो कर्मियों के साथ। गर्भावस्था में किसकी आवश्यकता बढ़ जाती है? तो प्रोटीन, कैलोरी, लौह तत्व सभी की हो जाएगा। निम्न में से सब्जियां क्या प्रदान नहीं करती? तो ऊर्जा। निम्न में किसे कच्चा नहीं खाना चाहिए? तो गेहूं। तो बच्चों ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो ध्यान दीजिए, बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।